दूनिया भर में जो दूसरे देशों में देखा गया है, वहां से हमें ये पता चलता है कि वेवस आती रही है, सक्सेसिव वेवस, फर्स, सेकेंड, थर्ड, कईयों में फोर्थ वेव भी देखी जा रही है, तो वेवस का आना एक वाइरस का नाचुरल जैसे कि उसका प्रोग और कितने लोग का अल्रेडी एक्सपोज हो चुके है, दोनों तरीके से प्रोटेक्शन मिलता है, तो हमारे यहां पर वाक्सिनेशन जो की बहुत जोडशोर से चल रहा है, और हमें उमीद है कि हम जल्द ही अपनी सिग्निफिकेंट पॉपॉलेशन को प्रोपोर्शन को हम immunize कर पाएंगे, वो बहुत बड़ा factor होगा यह determine करने में कि wave ना आए, या wave आए तो बहुत छोटी wave आए, इसके साथ ही इस बात पे भी निर्भर करेगा कि आम जनता जिसका बहुत बड़ा योगदान होगा इसमें, यह decide करने में कि wave आती है और वो कितनी बड़ी होती है, यह दोनों factors में, तो हम कितना rigidly, कितना इमानदारी से COVID appropriate behavior को follow करते हैं, मास लगाना, दूरी बनाए रखना, crowded places पे ना जाना, और अगर आप बिमार है तो घर पे ही बैठे रहना, आपको थोड़ा सा भी doubt होता है, खांसी जुकाम है, तो आप अपने आपको और दूसरों को भी protect करने की mentality से act करें, तो यह सारे factors determine करेंगे ultimately हमारे यहाँ पर कि COVID की third wave कब आएगी और वो कितनी बड़ी होगी